ये बहुत मक्कार लोग हैं, बस खाना जानते हैं, खिलाना नहीं और मतलबी हैं, बस फ्री का चाहते हैं, बदतमीज हैं। आपने केक क्यों नहीं कट किया? और केक जब कट किए, पूजा पाठ किए तो आप अपने ससुराल या मायके किसी को क्यों नहीं बुलाए? वो क्यों नहीं आना चाहे? क्या हम खर्चे से पीछे हट रहे हैं? हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का रूबी आर्या ब्लॉग में। कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब बहुत अच्छे हैं, मैं भी अच्छी हूँ। और आप सब मेरी ऑडियंस है और आज का जो ब्लॉग होने वाला है ना, स्पेशल उन व्यूवर्स के लिए है जिन्हें लगता है कि शायद मैंने लाइफ में बहुत सारी ऐसी गलतियां की हैं जिसकी वजह से मुझे इतने सारे कमेंट्स आ रहे हैं। और मैं सोशल मीडिया पे हूँ तो आप सबका पूरा हक बनता है आपको कमेंट करने के लिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी है। और जब तक मैं इसका आंसर नहीं दूंगी तब तक आप सबको मन में ये लगेगा, डाउट रहेगा कि आखिर आपने रिप्लाई क्यों नहीं दिया। कुछ व्यूअर्स ने इतना तक कह दिया है कि दीदी प्लीज रिप्लाई दीजिए कि आपने ऐसा क्यों किया। और खास करके सबसे कमेंट तो ये आ रहा था कि आपने अपने चीकू का बर्थडे मनाया, ठीक है, आपने कथा पूजा सुना, बट आपने केक क्यों नहीं कट किया? और केक जब कट किए, पूजा पाठ किए तो आप अपने ससुराल या मायके किसी को क्यों नहीं बुलाए? वो क्यों नहीं आना चाहे? क्या हम खर्चे से पीछे हट रहे हैं? क्या हमें ऐसा लगता है कि ये सिंपल सा छोटा सा बर्थडे केक करने के बाद हमें ज्यादा खर्चा करना पड़ेगा? तो कोई भी माँ बाप नहीं चाहेंगे कि उनके बेबी का बर्थडे इस प्रकार से हो, लेकिन जिंदगी में कुछ ऐसी चीजें होती है जो मैं नहीं चाहती हूँ समय से पहले उसको आगे आपके सामने रखने के लिए थोड़ा इंतजार कीजिए, मुझे वक्त दीजिए, समय दीजिए, सारे क्वेश्चनों का आंसर मिलेगा। पर फिलहाल आपके मन में बहुत सारे सवाल चल रहे हैं जो कि आप सबने मुझे दो तीन दिन से बहुत कमेंट कर रहे थे, तो मैंने सोचा क्यों ना आप सबका रिप्लाई देना बहुत ज्यादा जरूरी है। और जो लोग मेरे बेबी को बहुत सारा ब्लेसिंग दी है उनका तहे तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए, वही इतने प्यारे प्यारे मेरे बेबी को कमेंट्स किए थे। आंचल गुप्ता ये लिखती हैं, हैप्पी बर्थडे बेटा जी, माता रानी आपको खूब खुश रखे, आप खूब तरक्की करो। Thank you so much Aanchal ji, जो आपने मेरे बेबी के लिए इतना अच्छा ब्लेसिंग दिया, उसके लिए तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। नेक्स्ट कमेंट करने वाले हैं प्रियंका कश्यप, ये लिखती हैं, आपको अपने फैमिली मेंबर को तो बुलाना चाहिए था। तो मैंने बहुत पहले ही आप सबको क्वेश्चन के आंसर दे दिया था कि हमारी कुछ ऐसी मजबूरियां हैं जिसकी वजह से मैं फैमिली वालों को यहाँ पे नहीं बुला सकती हूँ। आप सबने देखा भी बहुत दिनों से क्या रीजन है क्या नहीं है, तो वो हमारा फैमिली मैटर है, हम नहीं चाहते हैं कि वो चीज को फिर से खुरेदने के लिए। नेक्स्ट कमेंट करने वाले हेल्थ ये लिखती हैं, चीकू जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई, आशीर्वाद बेटा, दोनों भाई हमेशा खुश रहो, स्वस्थ रहो। रंजन अपना दादी को ले आते, दादा तो अभी सफर नहीं कर पाएंगे। तो दादी को नहीं लाने का रीजन क्या है, क्योंकि दादी अभी उतनी बाइक पे आके नहीं इतना दूर सफर नहीं कर पा रही हैं, वो बहुत एजेड हो गई हैं। और मैं अपनी फैमिली को फिलहाल यहाँ पे नहीं बुला सकती हूँ, क्योंकि हम नहीं चाहते हैं ना कि देखिए ये मम्मी पापा का घर है, जब चाहे हम यहाँ से जा सकते हैं, अपने घर में शिफ्ट हो सकते हैं। जब तक भाई ने आश्रय दिया है दिया है, जब नहीं है, जब वो लोग आके यहाँ रहने लगेंगे तो मैं खुद अपने घर में चली जाऊंगी, बाकी और कोई भी रीजन नहीं है।
नेक्स्ट कमेंट करने वाले हैं अमृता गौतम। ये लिखती हैं, ये बहुत मक्कार लोग हैं, बस खाना जानते हैं, खिलाना नहीं और मतलबी हैं, बस फ्री का चाहते हैं, बदतमीज हैं। तो अमृता जी, ये आपको लगता है कि हम बदतमीज हैं, फ्री का खाना जानते हैं, लेकिन किसी की लाइफ में कुछ ऐसी सिचुएशंस होती है जो चाह कर भी लोग ओपन नहीं कर पाते हैं। और ये मेरे पीछे कोई रीजन नहीं है। रीजन ये है कि देखिए, हमारी फैमिली, हमारे ससुराल की फैमिली और मायके की फैमिली, मुझे पता है कि मेरे साथ क्या हुआ था। उस समय ऐसी स्थिति बन पाई थी ना, ताकि हमारा रिश्ता टूटने के कगार पे हो गया था। बट कहते हैं ना कि ऊपर वाला चाहता है ना, उनकी अगर लाठी बजती है ना तो इंसान चाह कर भी कुछ नहीं कर पाता है। लेकिन अब जब हमारे फैमिली में सब कुछ ठीक है तो थोड़ा मुझे वक्त दीजिए कि वो लोग भी आएँगे। ऐसा नहीं है वो लोग आएँगे रहेंगे भी, मैंने मना नहीं किया, लेकिन फिलहाल मम्मी पापा का घर है तो हम नहीं चाहते हैं कि उनके घर को कोई भी देखे, क्योंकि फिलहाल यहाँ पे रह रहे हैं हम लोग, क्योंकि ये हमारा खुद का घर नहीं है। मैंने बार बार वीडियो में एक ही चीज रिप्लाई दिया है। नेक्स्ट कमेंट करने वाले हैं लेट्स सी, ये लिखते हैं, अंदर ही अंदर इसको बहुत चिढ़ है अपने ससुराल वालों से, ऐसे ही बदला लेती है उनसे। तो मुझे बिल्कुल चिढ़ नहीं है, तब थी तब अलग की बात है, लेकिन अब बिल्कुल भी नहीं है। आप सब देखते भी हैं ब्लॉग में, हमेशा हम जाते हैं, हमेशा खुश रहते हैं, हमसे जो बन पाता है हम हमेशा उनके लिए करते हैं। आप सब कुछ दिन से ब्लॉग देखे, हमने एक कथा पूजा सुना था तो हम जरूर अपने घर गए थे, वहाँ पे प्रसाद सबको वितरण किए और सब हंसी खुशी। हाँ, थोड़ा सा मन में किसी को लगता है कि जब अगर बहू अच्छे से बात कर रही है, आना जाना कर रही है, तो बेटी और बहू ने क्यों नहीं बुलाया, तो उनको ये चीज रियली पूरी तरह से पता है कि उन्होंने हमें क्यों नहीं बुलाया था। बाकी आप सबको ऐसा लगता है, देखिए मुझे दिखावे के रिश्ते बिल्कुल भी पसंद नहीं है। मैं एक बार नहीं हजार बार बोलती हूँ, अगर मैं जो मुझे दिखावा ही करना होता ना तो मैं ऑन कैमरा क्यों करती आप सबके सामने। देखते हैं सुख हो या दुख हो, मैं हमेशा साथ में खड़ा रहती हूँ। लेकिन फिर भी आप सब बोलते हैं कि रूबी तुम सिर्फ वहाँ पर कंटेंट के लिए जाती हो, वीडियो बनाने जानती हो, तो पता नहीं आप सब क्या कर। अगर मैं वीडियो ना बनाऊं तो भी आप लोग बोलोगे कि तुम लोग मिलने नहीं गए, तुम लोग प्रसाद देने नहीं गए। अब जा रही हूँ तो भी आप लोग सवाल कर रहे हैं। नेक्स्ट कमेंट करने वाले हैं सोनम सिंह, ये लिखती हैं, Ruby puja time camera set कर देती तो ध्यान लगाती पूजा में, सॉरी, और आपके ससुराल जाना चाहिए था, वहीं पूजा भी करती। अगर वो लोग आपके घर नहीं आते किसी भी कारण से तो इसलिए वो चली जाती। आप मानती हूँ आप वहां जाकर केक कटवा देंगे, बट पूजा भी वहीं होना चाहिए था। हैप्पी बर्थडे चीकू बेटा। तो सोनम जी आपने बहुत अच्छा सवाल किया है। फर्स्ट सवाल तो आपका यह है कि मुझे वहां पे जाके पूजा कराना चाहिए था, लेकिन सभी लोग कहते हैं कि आप भी जहाँ पे रह रहे हो वहां का अनुकूल वातावरण के चलते भगवान जी की आराधना यहाँ भी करानी बहुत ज्यादा जरूरी है कि वो लोग यहाँ पे मेरे बेबी लोग रह रहे हैं। तो इसलिए मैंने सोचा कि कथा मैं यहाँ पे सुन लूंगी और जो भी बर्थडे केक वगैरह होगा मैं अपने ससुराल में जाकर केक कट कर लूंगी, बाकी और कोई भी रीजन नहीं है।
नेक्स्ट कमेंट करने वाले हैं विल सोनथक बस्टेक। ये लिखती हैं, आपकी सास ने जब बोला था चीकू का बर्थडे वहीं ससुराल में मनाएँगे, फिर आपको दिक्कत क्या था? इतना अच्छा ससुराल मिला है, पर आपको वैल्यू नहीं है, सिर्फ़ मायके मायके। ऐसा बहुत काम ससुराल होगा, जहाँ आप मेला घूम कर आएँगे और आपकी सास आपको खाना बनाकर देंगे। आप मेकअप करो, वो खाना बनाए, और उनकी एक इच्छा आपसे पूरी नहीं हुई। चीकू का बर्थडे वहाँ मना लेती तो क्या हो जाता? सच में आप हार्टलेस पर्सन हो। आप यार, आप प्यार देंगे तभी प्यार मिलता है। ऐसे वो लोग बहुत अच्छे हैं जो आपकी इस बिहेवियर पर भी आपको इतना रिस्पेक्ट देते हैं। तो सोचिए मुझे वो लोग इतना रिस्पेक्ट क्यों देते हैं? क्या रीजन है? क्या कारण था? ये पाँच सालों में मैंने उनके साथ क्या किया? वो मेरे साथ क्या किए? जो अभी मुझे इतना रिस्पेक्ट मिल रहा है, इतना प्यार मिल रहा है, ये प्यार मुझे तब कहाँ गया था जब आप सब मुझे देखे? मुझे पता है मैं दिल से सॉरी बोलना चाहूँगी, मैं वो चीज़ को फिर से दोहरा रही हूँ, क्योंकि मैं उस टाइम वीडियो नहीं बनाती थी। अगर मैं बनाती तो आपको रियलिटी पता चल जाता। लेकिन हाँ अब जब सब कुछ ठीक है तो दिल से सॉरी, अब जो भी कार्य होगा मैं कोशिश करूँगी अपने ससुराल में जाकर मनाने के लिए। बाकी सब कुछ ठीक है, हमारा ससुराल क्या है ये मुझे पता है। आप सब बस वीडियो में छोटा सा क्लिप देखते हो कि बहुत हँसी खुशी फैमिली है, लेकिन उस फैमिली के पीछे का राज क्या है आपको नहीं पता है। पर कोई बात नहीं, सब कुछ ठीक है। तो आप सभी हैप्पी हैप्पी रहिए, हम बहुत खुश हैं। अभी फ़िलहाल जा रहे हैं, बाबा दादी लोग हैं, उनका आशीर्वाद मिल रहा है, बूढ़े बुज़ुर्ग का आशीर्वाद मिलता है तो बहुत अच्छा लगता है। और जब भी हमारे ज़रूरत पड़ती है वहाँ ससुराल में, हम हमेशा खड़ा रहते हैं। आप सब ब्लॉग में देख भी रहे होंगे। अगर मैं वो कैमरा ऑफ़ कर दूँ, मैं ना दिखाऊँ तो आप लोग भी क्वेश्चन करोगे कि रूबी आपकी ये गलती है। पर मैं मानती हूँ हमारी गलती है, मुझे वो चीज़ को स्वीकार करना चाहिए। लेकिन इसके पीछे भी बहुत सारे रीजन है, क्यों रिस्पेक्ट मिलता है, क्यों प्यार मिलता है। ये सब मेरा और कहीं ना कहीं मेरे अंदर कुछ तो अच्छाइयाँ होगा जब सासू माँ मुझे इतना प्यार दे रही है, इतना कुछ होने के बाद भी। सो ये हमारा फैमिली मैटर है, हम नहीं चाहते वो दोबारा फिर से खरीदने के लिए। नेक्स्ट कमेंट करने वाले हैं रीडा कलेक्शंस। ये लिखती हैं, ससुराल वालों को आना चाहिए था, पोता का बर्थडे था। तो ये बात सही है जी कि पोता का बर्थडे था, लेकिन आप सबको ये पता होना चाहिए कि हमारा डुगू का फ़र्स्ट बर्थडे हमने डेरा में मनाया था, उसमें हमारा भी खुद का घर था, पर क्यों, क्या रीजन था? तो देखिए कुछ कुछ चीज़ें ऐसी होती है ना जो लाइफ टाइम कभी भी नहीं जा सकता है, वो चीज़ दिल को बहुत मतलब दिल को अभी बहुत ठेस पहुँचता है। पर चलिए सब कुछ ठीक है, तो हम कोशिश करेंगे कि अब जितना जो फ़ंक्शन वगैरह होगा ससुराल में होगा, हमारी यही कोशिश रहेगी। नेक्स्ट कमेंट करने वाले हैं रीमा रुचिका। ये लिखते हैं, आप लोग किसी को नहीं बुलाते हो क्या ना? अपने मायके ना ससुराल और ना ही रंजन भैया के दोस्तों को। आपके यहाँ अन्नप्राशन में भी कोई नहीं आया था और ना पूजा में भी। आप तो रंजन भैया के दोस्त को यहाँ उनकी बेटी का अन्नप्राशन में खूब खाना खा रही थी, लेकिन कम से कम सास पास के लोगों के पास तो अपने माँ ससुराल से भी तो किसी को बुला लेती। कैसे हैं आप लोग? परिवार भी नहीं पर कोई भी काम में शामिल नहीं होता है। तो किसने कहा कि हमारे फैमिली में बहुत लोग शामिल नहीं हुए थे? हमने ब्लॉग में किसी को नहीं लिया, पर हमारी फैमिली में शामिल हुए थे।
देखिए, कुछ ऐसे प्रॉब्लम होते हैं ना कि अगर मैं वो चीज़ अगर ब्लॉग में ले लेती तो शायद किसी को हर्ट होता तो इसलिए हमने ब्लॉग में नहीं लिया था, आसपास के लोग भी शामिल हुए थे। और रही बात बर्थडे वगैरह गिफ्ट की तो हमने केक वगैरह नहीं कटा, सिर्फ़ सिंपल सा कथा जो सुना और उतना में अपने बेबी को ब्लेसिंग दिया और भगवान का आशीर्वाद दिया। किसी के चलते हमें पोस्टपोन करना पड़ा केक वगैरह, बट आपको ब्लॉग में मिलेगा देखने के लिए। टेंशन बिल्कुल मत लीजिए, लेकिन थोड़ा सा इंतज़ार कर लीजिए। कहते हैं इंतज़ार का फल मीठा होता है। और रही बात उनके दोस्तों को तो उनके दोस्त, दो दोस्त थे उनके जो हम लोग गए थे, वो दोनों दो दोस्त थे, यहाँ पे नहीं थे, हमने सब कॉल किया था। आप सब कैसे जान लेते कि हमने नहीं बुलाया था उनको? तो किसी किसी कारणवश हम लोग नहीं आ पाए। और जिस टाइम मेरे चिऊ का बर्थडे था ना, उस टाइम ऐसे स्थिति बन पाया था ना कि दसवीं भी उसी दिन था तो कोई मैके चले गए, कोई ससुराल चले गए। नेक्स्ट कमेंट करने वाले हैं श्रुति सिंह। वो फ्रॉक कहाँ है जो तुमने बोला पसंद आया और ले लिया, वो तो दिखाया नहीं। तो रुक जाइए गाइस, हमने लिया है बट दिखाया नहीं, क्योंकि इंतज़ार तो कीजिए, जब वो टाइम आएगा तो आपको वो फ्रॉक हम ज़रूर दिखाएँगे। नेक्स्ट कमेंट करने वाले हैं बुलबुल ब्लॉग्स। ये लिखती हैं, आज पहली बार मुझे इसका वीडियो अच्छा लगा, इसने आज के ब्लॉग में ज़्यादा ओवर एक्टिंग नहीं किया, ऐसी ही नॉर्मल रहकर वीडियो बनाया करो, अच्छा लगता है। हैप्पी बर्थडे चीकू बेटा, खुश रहो हमेशा। नहीं पता बुलबुल जी, आप सबको मेरी ओवर एक्टिंग कैसी लगती है, मेरी वॉइस ही ऐसी, मेरे बोलने का तरीका ही ऐसा है, पर अगर आप सबको ऐसा लगता है तो दिल से सॉरी। नेक्स्ट कमेंट करने वाले हैं प्रीति ठाकुर। ये लिखती हैं, दीदी आज है ना चीकू का बर्थडे 12 अक्टूबर को। तो हाँ प्रीति जी, बहुत बहुत धन्यवाद जो आपको हमारे बेटे का बर्थडे याद था, वो 12 अक्टूबर को ही था और हमने सिंपल सा ही सेलिब्रेशन मतलब सेलिब्रेट किया है। जब केक कट करने की बारी आएगा तो आपके साथ ज़रूर ब्लॉग शेयर होगा। नेक्स्ट कमेंट करने वाले हैं जसविंदर कौर। ये लिखती हैं, hello Ruby, keep doing your job, never focus on bad comment. Jaswinder Kaur from Chicago USA. Thank you so much Jaswinder Kaur ji, जो आप मुझे यूएसए हमारे वीडियो को देखते हैं उसके लिए बहुत तय तय दिल से धन्यवाद। और हम आप हमें हमेशा सपोर्ट करते हैं। अगर मेरी ऐसी फैमिली सपोर्ट करेगी तो मुझे बड़ा मतलब सिंपल एक देखिए एक होता है ना कि एक बड़ा यूट्यूबर बनना, वो हमारा तो एक सपना ही है। और हम चाहते हैं ना कि आप हमेशा जब ऐसे साथ दोगे ना तो मैं एक दिन जरूर बन पाऊँगी। तो बहुत बहुत धन्यवाद जो आप हमारे वीडियो यूएस से देखते हैं। नेक्स्ट कमेंट करने वाले हैं मुस्कान राजपूत। ये लिखती हैं, आपने चीकू का बर्थडे क्यों नहीं मनाया, क्या हुआ, बेबी का फर्स्ट बर्थडे था ना, इसका जवाब जरूर देना, आप ब्लॉग बहुत अच्छा लगता है हमें। तो thank you मुस्कान जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और आपके सवाल है कि हमने चीकू का बर्थडे क्यों नहीं मनाया, तो चीकू का बर्थडे हम लोग सिंपल सा सिर्फ सत्यनारायण कथा सुनकर पूजा सिर्फ किया, केक नहीं कटिंग किया। कहते हैं केक दो बार कटिंग नहीं करना चाहिए। और हमारे छोटी ननद जी को बहुत पसंद था कि भाभी केक कटिंग हम यहाँ घर पे ही करेंगे, लेकिन उस दिन उनका सूट था तो वो दो दिन के लिए बाहर चली गई थी, तो वो यहाँ पे नहीं थी, इसलिए हमने केक कटिंग नहीं किया। सोचे कि सब पूरी फैमिली के साथ केक कटिंग करेंगे। फिलहाल यहाँ पे हम लोग सत्यनारायण कथा सुन लेते हैं और यहाँ पे रहने की वजह से हम लोग कथा सुन ले, क्योंकि बच्चे लोग यहीं पे रहते हैं तो यहाँ के इन्वायरमेंट में देखना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है तो इसलिए हमने यहाँ पे कथा सुना। बाकी और कोई भी रीजन नहीं है। जब हमारी ननद जी आएँगी तो देखते हैं वो क्या उनका प्लान बनता है, वो क्या सोचती हैं, क्योंकि देखिए फैमिली धीरे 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 क्या होता है ना कि सब कुछ मिलजुल कर काम कर रही है तो हम नहीं चाहते हैं ना कि किसी का दिल भी दुखाए। मुझे पता है कि कथा सुन के मैंने बहुत लोगों का दिल दुखाया है, अपनी सासू माँ को दुखाया है और अपने मायके वालों का भी दुखाया हुआ क्योंकि मैंने किसी को इन्वाइट नहीं किया था और ये बात मेरे मायके से तो वहाँ से क्यों नहीं आया? क्योंकि मेरी मम्मी है और भाभी अपने घर चली गई थी क्योंकि उनके यहाँ कथा पूजा था तो उनके यहाँ करने वाला कोई भी नहीं था। भाभी सारा संभालने वाली थी, मैनेज थी तो और उनकी जो भाभी थी वो अपने मायके में थी, उनका दिन नहीं बन रहा था तो वो नहीं आ पाए, इसकी वजह से भाभी को जाना पड़ा। और दूसरा रीजन क्या था कि जो मेरी महीने दी थी वो भी मायके में ही थी उसमें, और जीजू भी मायके ही गए थे मतलब वो अपने ससुराल गए थे। और मेरी बड़ी दीदी का मेन छोटा सा बेबी है, उनके घर में भी दसवीं का पूजा था। तो दशहरा के इस बीच में भाग दौड़ की ज़िंदगी जो होती है ना, और दुकान में इतना ज़्यादा भीड़ था कि ना तो पापा आ पाए और ना ही भैया आ पाए। बाकी उन्होंने वहाँ से ब्लेसिंग दे दिया है और मम्मी की तरफ़ से गिफ्ट भी ऑलरेडी आ चुका है। तो गिफ्ट का ब्लॉग अभी नहीं शेयर कर रहे क्योंकि अभी थोड़ा सा कुछ बाकी है, हम लोग की तरफ़ से बेबी को गिफ्ट नहीं दिए थे तो इसलिए हमने वो गिफ्ट का पार्ट अभी नहीं बनाया है। नेक्स्ट कमेंट करने वाले हैं आलका पटेल। ये लिखती हैं, तुम्हारे बच्चे का बर्थडे में कभी ना मायके वाले आते हैं, ना ससुराल वाले आते हैं। क्यों रूबी, क्या बात है? तो ऐसा कोई भी बात नहीं है। और रही बात मेरे ससुराल वालों से क्यों नहीं, क्योंकि हमने ससुराल वालों को नहीं बुलाया था। आप सभी जानते हैं हमारा फैमिली मैटर है, हम नहीं चाहते इस पे कुछ जवाब देने के लिए। और ये बात मेरे मायके से तो उस दिन किसी के पास टाइम नहीं था, देखिए दशहरा का टाइम चल रहा था और चीकू का अन्नप्राशन नहीं हुआ उस टाइम, चीकू के अन्नप्राशन की टाइम में, क्योंकि हमारी जो भाभी थी, चचेरी भाभी, उन एक्सपायर कर गई थी, तो वो छुतका था, तो इसलिए मम्मी बोली कि पूजा पाठ किसी में छुतका वाला नहीं आना चाहिए। बाकी आप सब बहुत दिन से गुड न्यूज़ का इंतज़ार कर रहे हैं, थोड़ा सा और इंतज़ार कर लीजिए। मैंने छह महीने से रोक के रखा है कुछ कारणवश, इसलिए बहुत जल्द मिलेगा आप सबको। नेक्स्ट कमेंट करने वाले हैं वर्साटाइल लाइफस्टाइल। ये लिखती हैं, नीलम अपने ससुराल क्यों नहीं जा रहे हैं? भाई वो उनकी प्रॉब्लम नीलम का है ना कि वो क्यों नहीं जा रही है, क्या रीजन है। उनको ऐसा लगता है कि छोटा बेबी है तो वहां लेके जाना थोड़ा डिफिकल्ट होगा। भाई देखो ससुराल सबका ससुराल ही होता है, मायका मायका ही होता है, चाहे कितना भी घी के निवाला में डालो ससुराल में, अगर मायका में जितना प्यार मिलता है ना ससुराल में उतना नहीं मिलता है। शायद उनकी प्रॉब्लम वो नहीं जा रही है, वो खुद जवाब देंगे इसके बारे में। आ, मैं क्या बोलूँ इसके ऊपर, मैं नहीं बोलती क्योंकि हर बेटे का अपना मायका होता ही है, वो जब चाहे वो आके रह सकती है। नेक्स्ट कमेंट करने वाले हैं शीला रोट। ये लिखती हैं, हर ब्लॉग में कहती हो ना कुछ रीजन था, लेकिन आज तक नहीं बताती हो कि रीजन क्या था। सफाई अच्छे से करो, घर ऑर्गेनाइज करो, कहती हो कि इंतजार कीजिए, बहुत जल्द ही कुछ अच्छा होने वाला है या अच्छा देखने को मिलेगा। तो हाँ जी शीला रोटो जी, बहुत जल्द मिलने वाले हैं और इसमें कुछ रीजन नहीं है, हमारा फैमिली मैटर है, हम चाहते फैमिली मैटर है फिर से आप सबके सामने ओपन हो और आप सबको मौका मिल जाए कुछ न कुछ ऐसा व्यंग करने का। तो दिल से सॉरी, रिप्लाई नहीं दे पाएंगे और हाँ कुछ तो अच्छा होने वाला है, थोड़ा सा इंतजार कर लीजिए। सॉरी दोस्तों, हमारा जो चीकू था ना अभी जस्ट उठ गया है सोकर, अभी सोया हुआ था।
और डोगू के पापा गए हैं बाबू को घुमाने के लिए तो उन्होंने बोला था कि जब जब ये उठ जाएगा तो वो कॉल कर दीजिएगा। नेक्स्ट कमेंट करने वाले हैं विनीता पांडे, ये लिखती हैं, और तो सब ठीक है, पर अपने चीकू का बर्थडे क्यों नहीं बनाया? केक तो काटना ही चाहिए था, चाहे कुछ भी रीजन हो, बच्चे का फर्स्ट बर्थडे था ना, पर क्या आपसे आ, किसी की सुनती थोड़ी ना हो, हमें ही गलत रिप्लाई करोगे कल। तो ऐसा नहीं है विनीता पांडे जी, हम किसी को गलत रिप्लाई नहीं कर रहे हैं। इनफैक्ट मेरे बेबी का बर्थडे था, हर माँ का सपना होता है ना कि उसका बेबी का बर्थडे थोड़ा ग्रैंड हो, अच्छा हो, लेकिन हमारी जी हमारी जो फाइनेंशियल कंडीशन है आप सब जान ही रहे हो। और रही बात है केक कटिंग करने की, तो हमारी जो ननद जी उन्होंने पहले ही बोल रखा था, भाभी जब हम आएंगे सूट खत्म होने के बाद तब केक कटिंग कीजिएगा, तो इसलिए हमने वो पोस्टपोन कर दिया, भाई कोई रीजन नहीं है। नेक्स्ट कमेंट करने वाले आलका पटेल, ये लिखती हैं, नीलम की बेटी का अन्नप्राशन कब करोगी? हमारे यहाँ मामा करते हैं, चांदी के बर्तन में चांदी की कटोरी, गिलास, चम्मच से। तो सही बोला आप सबने, क्योंकि हमारा जो फर्स्ट भगिना है ना, हमने जो बन पाया था, हमने भगिना को भी अच्छे से किया था अन्नप्राशन। हमारे ननद जी के आ, मतलब उनकी बेटी का भी करेंगे अन्नप्राशन, लेकिन थोड़ा टाइम दीजिए। कैसे नहीं करेंगे, क्योंकि ये हमारा सौभाग्य है कि हम अपने भगिना भगिनी का अन्नप्राशन करेंगे। जिस प्रकार से हर माँ बाप का सपना होता है कि उसका जब भी अन्नप्राशन हो तो उसका मायके में हो और उसके भैया भाभी अच्छे से उनके बेटे बेटी का करेंगे, तो ये हर किसी ख्वाहिश हमारा भी सपना होता है, तो इसी प्रकार से उनका भी सपना है। तो हम लोग बहुत जल्द करेंगे, बाकी आप सब ब्लॉग में इंतजार कर लीजिए, बहुत जल्द मिलेगा देखने के लिए। नेक्स्ट कमेंट करने वाले संगीता कौशल, ये लिखती हैं, चीकू का फर्स्ट बर्थडे था फिर भी नहीं मनाया, पूजा की अच्छी बात है, पर ये केक ही कट करवा देती चीकू को, हर बार रीजन है करके बोल देती हो, तुम्हारी ननद नहीं थी तो क्या ससुराल में और लोग भी तो थे, उनके साथ मना लेती, पूजा भी रखी, ससुराल में से कोई भी नहीं आया या फिर बुलाया ही नहीं था तुमने। तो फर्स्ट बार बता दूं मैं कि मैं कि छोटी ननद जी ने फाइनली पहले ही बोल रखा था कि भाभी जब हम आएंगे तो केक कटिंग होगा, फिलहाल आप पूजा सुन लीजिए और सब साथ में मिलकर मनाएंगे, तो इसलिए हमने वो पोस्टपोन कर दिया। और ये बात दूसरा रीजन है कि देखिए कहते हैं ना कि अगर एक बार अगर आप अपने घर वालों को प्यार से बुलाओगे ना तो वो पक्का जरूर आएंगे। देखिए हमारी ये हमारा घर खुद का घर तो है नहीं, ये मम्मी पापा ने घर दिया है और उनका फैमिली मैटर वो क्यों नहीं बुलाना चाहे, और हम नहीं चाहते हैं ना कि कुछ भी थोड़ा सा भी रीजन की वजह से दोनों में दरारें आई। और दोनों बटालियन आ गए हैं, आ गए बेटा। और ये लोग भी गया था मूर्ति उर्ति देखने के लिए, चलिए अच्छा लगता है ये लोग मूर्ति देख के आ गए दोनों बाप बेटा लोग। सो गाइज आप सबके बहुत सारे आंसर थे जो कि आप सबको मिल गए होंगे। I hope आज का कमेंट वीडियो आप सबको पसंद आया होगा, तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। जो हमारे चैनल पे नए हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। मिलते हैं एक ऐसी न्यू ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय। मतलब बेटा।